हमारे चैनल पे जितने भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और इस बेल के आइकन यानी कि इस घंटे के आइकन पे प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो हमारे जितने भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले और फ्री में पा सकते हैं। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, काश और आप देख रहे हैं कुछ इसका आज के स्वागत वीडियो में आप सभी लोग बताऊंगा कि कैसे आप अपने डेबिट कार्ड के थ्रू या फिर अपने एटीएम कार्ड के थ्रू अपने पेटीएम वॉलेट में कैसे अमाउंट ऐड कर सकते हो। अगर आप paytm के बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर paytm है क्या या फिर paytm से रिलेटेड और भी बहुत कुछ, तो उन सभी टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया, आपको उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन को फॉलो करके उस सभी वीडियो को देख सकते हो। खैर इस वीडियो में मैं आगे बढ़ता हूँ और देखता हूँ आज का ये वीडियो। ओके, तो आपको अपने paytm wallet में अमाउंट ऐड करने हैं तो उसके लिए आपको paytm वॉलेट को डाउनलोड और इंस्टॉल करना होता है। तो मैंने पहले से इसे इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो मैं यहाँ से इसे ओपन करने वाला हूँ। तो फर्स्ट अपन आप यहाँ से साइन अप कर लीजिए और लॉगिन कीजिए, यानी कि फर्स्ट अपन आपको इस पर अकाउंट क्रिएट करना होता है और अकाउंट आप कैसे क्रिएट करोगे उस टॉपिक पर मैंने वीडियो बनाया, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन को फॉलो करके उस वीडियो को देख सकते हो। तो जब साइन अप कर लेते हो तो इस तरह का इंटरफेस आता है, तो यहाँ पे ऐड मनी पे आपको क्लिक करना है, जैसा कि आपको अमाउंट अपने paytm wallet में ऐड करने हैं तो ऐड मनी पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको अमाउंट डालना होता है। अगर आपके पास कोई प्रोमो कोड है तो प्रोमो कोड भी आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। तो फिलहाल तो मैं यहाँ पे अमाउंट डालने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास फिलहाल कोई प्रोमो कोड नहीं है। और ऊपर आपका बैलेंस यानी कि मेरे paytm wallet में फिलहाल तो जीरो रुपीज़ है, तो यहाँ पे जीरो रुपीज़ शो कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं अमाउंट डालने वाला हूँ जो कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ और ऐड मनी पे मैं क्लिक कर दूँगा। और उसके बाद का जो स्टेप आता है वो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखा मिलता है कंप्लीट योर पेमेंट और यहाँ पे आपको पेमेंट ऐड करने हैं, यानी कि आप डेबिट कार्ड का यूज़ करके यहाँ पे पेमेंट ऐड करना चाहते हो या फिर क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग या फिर यूपीआई। तो यहाँ पे मैं तो डेबिट कार्ड का एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे डेबिट कार्ड जो पहले से सिलेक्टेड आते हैं यहाँ पे डेबिट कार्ड, अगर आप चाहते हो क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग या फिर यूपीआई चूज़ करना तो चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड चूज़ करने वाला हूँ जो कि पहले से सिलेक्टेड है और यहाँ पे कार्ड नंबर मैं यहाँ पे एंटर करूँगा। तो मैं अपना कार्ड नंबर फटाक से यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ और उसके बाद नीचे आपको एक्सपायरी डेट मिलेगा जो कि आपके एटीएम कार्ड के ऊपर छापा होगा। तो आप एक्सपायरी डेट यहाँ पे एंटर कीजिए। तो मैं यहाँ पे एक्सपायरी डेट एंटर करता हूँ और यहाँ पे ईयर और यहाँ पे सीवीवी नंबर आपको एंटर करना होता है जो कि आपके कार्ड के बैक साइड में आपको सीवीवी नंबर मिलेंगे। अगर आपके पास वीज़ा या फिर मास्टर कार्ड वगैरह है तो उस पर आपको सीवीवी नंबर मिल जाएंगे। अगर मेस्ट्रो कार्ड वगैरह है तो उस पर नहीं मिलेंगे, तो उसके लिए आपको बैंक से संपर्क करना होगा। अगर आपका लेटेस्ट कार्ड है यानी कि वीज़ा या फिर मास्टर कार्ड वगैरह है तो आपको सीवीवी नंबर बैक साइड में आपको लिखा मिलेगा, तो सीवीवी नंबर आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे अपना सीवीवी नंबर एंटर करने वाला हूँ और उसके बाद यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करने से पहले मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, यहाँ पे लिखा आता है save this card for fast checkout, यानी कि फास्ट चेकआउट के लिए आप यहाँ पे टिक मार्क रहने दें, यानी कि इस कार्ड का इन्फॉर्मेशन को अगर आप यहाँ पे सेव करना चाहते हो नेक्स्ट बार ट्रांजेक्शन के लिए, सॉरी पे ऐड के लिए, तो आप इसे सेव कर सकते हो या फिर आप चाहो तो इसे हटा सकते हो। तो फिलहाल तो मैं चेक रहने देने वाला हूँ और यहाँ पे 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 क्लिक करने वाला हूँ।
तो पे पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे देख सकते हो ट्रांजैक्शन इज बीइंग प्रोसीड और प्लीज़ वेट, यानी कि थोड़ा सा आपको वेट करने के लिए बोल रहा है, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे वेट कर लीजिए। और यहाँ पे one time password, one time password आपके मोबाइल फ़ोन पे सेंड किए जाएंगे, तो वन टाइम पासवर्ड आप यहाँ पे एंटर कीजिए और उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे आप क्लिक कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक जी करती हो तो आपका ट्रांजैक्शन यहाँ पे कंप्लीटेड आएगा। थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए और देखिए कि आपका ट्रांजैक्शन यहाँ पे ऐड हुआ या फिर नहीं हुआ। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ता है और यहाँ पे देख सकते हो ट्रांजैक्शन इज बीइंग प्रोसीड, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे वेट कर लीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो paytm wallet यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे आ चुका है, यानी कि हमारे paytm wallet में यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऐड हो चुका है। तो इससे मैंने इजीली यहाँ पे अपने paytm wallet में क्रेडिट ऐड कर लिया। खैर यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो क्रेडिट कार्ड है वो ट्रांजैक्शन के लिए एनेबल्ड नहीं है, यानी कि ई कॉमर्स साइट के लिए एनेबल्ड नहीं है, तो उससे इनेबल्ड करना होता है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो अगर आपका एनेबल्ड नहीं है तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूंगा, आप कैसे एनेबल्ड कर सकते हो। आ, एक एसएमएस आपको सेंड करना होता है एसबीआई को, तो उससे आपका जो ATM कार्ड है वो ई कॉमर्स के लिए एनेबल्ड हो जाएगा। तो जब वो वीडियो बन जाएगा तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, या फिर आप डायरेक्ट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उस टॉपिक की वीडियो बहुत ही जल्द यानी कि नेक्स्ट वीडियो में ही मैं आपको बनाकर देने वाला हूँ। खैर आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के लिए देखते रहिए kuch bhi sikho और सीखते रहिए मोबाइल, कंप्यूटर, एंड्रॉइड और इंटरनेट टेक्नोलॉजी की दुनिया में बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स। तो इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो लेकर मिलते हैं अगले वीडियो में।